आज हम बनाएँगे ठेकुआ। ये झारखंड और बिहार में छठ पूजा पर बनाया जाता है। इसे गुड़ और चीनी दोनों से बनाया जाता है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इसका टेस्ट बिल्कुल बिस्किट की तरह होता है। आप इसे ऐसे भी बना करके रख सकते हैं, बच्चों को भी ये बहुत पसंद आता है। तो चलिए दोस्तों बना लेते हैं। इससे पहले hello everyone, Tripti home kitchen में आपका स्वागत है। तो ठेकुआ बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बोल के अंदर लेंगे गेहूँ का आटा। तो हमें इसके लिए दो कप गेहूँ का आटा लेना है। आप कोई कटोरी से भी ले सकते हैं, एक कटोरी फिक्स कर लीजिए, फिर उसी से सभी चीज़ें आपको लेनी है। और अब मैंने डाल दी इसके अंदर वन फोर्थ कप सूजी, साथ में मैंने दो चम्मच इसके अंदर सूखा नारियल डाला है जिसको मैंने ग्रेट करके डाल दिया है। और अब मैं इसके अंदर एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर डाल रही हूँ। साथ में इसमें कुटी हुई सौंफ डालेंगे, सौंफ को हल्का सा क्रश करके डालिएगा। और अब मैं इसके अंदर घी डाल रही हूँ। तो हम इसके अंदर लगभग चार चम्मच घी डालेंगे और घी डाल करके अच्छे से इसे मिक्स करना है। तो हाथों से मसलते हुए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये प्रोसेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, घी आटे में अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। और इस तरीके से बांध करके देखेंगे तो देखिए आटा बंध रहा है, यानी कि मोयन बिल्कुल परफेक्ट पड़ा है। तो अब मैं इसके अंदर थ्री फोर्थ कप चीनी डाल रही हूँ। चीनी की जगह आप थ्री फोर्थ कप गुड़ भी डाल सकते हैं, लेकिन गुड़ को ऐसे नहीं डालेंगे, गर्म पानी में उसको पिघला करके फिर जब पानी ठंडा हो जाए तब आटे में डाल करके इसका टाइट डो लगाएँगे। तो मैंने चीनी अच्छे से मिक्स कर ली है और अब मैं इसके अंदर पानी डाल रही हूँ। तो हमें बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका टाइट डो लगाना है, बहुत ज़्यादा डो को मसलना नहीं है, बस डो को जोड़ करके हल्का सा इसे चिकना कर लेंगे। तो इसका टाइट डो लग करके तैयार है। और अब हमें क्या करना है, इसकी छोटी छोटी सी लोइयाँ तोड़ लेनी है। तो जितना बड़ा आपको ठेकुआ का साइज रखना है उसके हिसाब से लोइयाँ तोड़नी है। तो इस तरीके से लोई को तोड़ते जाएँगे और हथेलियों से इसे हल्का लंबा कर लेंगे। इस तरीके से क्या होगा, आगे जब हम इसे शेप देंगे और इसके ऊपर डिजाइन बनाएँगे तो बहुत आसानी होती है। और अब हम क्या करेंगे, एक एक रोल को लेंगे और इसको दबाते हुए इसके ऊपर डिजाइन बनाएँगे। तो इस पर डिजाइन बनाने के लिए ये मैंने खांचा लिया है, ये ऑनलाइन आसानी से मिल जाता है। इसे हमें सबसे पहले घी से चिकना कर लेना है। तो मैं दोनों साइड से चिकना कर ले रही हूँ। आज मैं आपको दोनों तरीके से बताऊंगी। अगर आपके पास खांचा नहीं है तो भी आप इसे आसानी से बना सकते हैं। तो मैं खांचे के ऊपर इसे रख करके देख सकते हैं किस तरीके से प्रेस कर रही हूँ। तो जब आप इसे दबाएं तो हल्के हाथों से दबाइएगा, लेकिन हल्का पतला ही दबाइएगा, बहुत ज़्यादा मोटा मत रखिएगा, क्योंकि जब हम इसे फ्राई करेंगे तो ये हल्के से फूलते भी हैं और पतला बनाने से ज़्यादा अच्छे और ज़्यादा खस्ता बनते हैं। इस खांचे के ऊपर बहुत सारी डिजाइन्स बनी हुई है, तो मैं हर डिजाइन के ऊपर इसको रख करके प्रेस कर रही हूँ ताकि ठेकुए के ऊपर बहुत सारी डिजाइन बन जाए। तो एक साइड से मैंने प्रेस कर लिया था, मैंने दूसरी साइड भी इसे पलट करके इसे दबा दिया है।
और अब मैं आपको बताऊंगी कि बिना खांचे के कैसे बना सकते हैं। इसके लिए आपको एक एक रोल लेते जाना है और हथेलियों से दबाना है किसी भी प्लेन सरफेस पे रख करके। और फिर इसके बाद इसके लिए कोई टूथपिक या कोई भी लकड़ी ले लीजिए और उसके बाद जैसे मैं डिजाइन बना रही हूँ वैसे बना लीजिए या किसी भी तरीके की आप डिजाइन बना सकते हैं। तो मैंने एक पर बनाया, मैं दूसरे पर भी आपको बना करके दिखाती हूँ। बहुत आसानी से हो जाता है और ठेकुए देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं। तो मैंने इस दूसरे वाले पर भी बना लिया है। तो इसी तरीके से हमें सभी पर डिजाइन बना लेनी है। तो मैंने सभी को प्रेस कर लिया है। अब चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए सबसे पहले हमें तेल को अच्छे से गर्म करना है। आप घी या तेल दोनों में से किसी चीज़ में भी फ्राई कर सकते हैं। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तब गैस की फ्लेम को मीडियम करेंगे, उसके बाद हम ठेकुए को डालेंगे। तो मैंने जितना तेल लिया था उसके हिसाब से ठेकुए को डाल दिया है और अब मैं गैस की फ्लेम को लो कर देती हूँ और इन्हें फ्राई होने देती हूँ। अभी हम इसे टच नहीं करेंगे क्योंकि अभी ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। इस समय अगर आप पलटेंगे तो ये टूट सकते हैं। तो अब इसे फ्राई होते हुए लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये हल्के से फ्राई भी हो चुके हैं। तो अब मैं इसे बीच-बीच में पलटते हुए गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करूंगी। बस इन ठेकुओं को तलते वक्त इस बात का ध्यान रखना है कि जब आप ठेकुओं को तेल में डालते हैं तो तेल अच्छा गर्म होना चाहिए, वरना तो भी ये जो ठेकुए हैं टूट करके बिखर जाएंगे। और डालने के बाद गैस की फ्लेम को लो करके फिर लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे ताकि ठेकुआ खस्ता बने। तो अब आप देख सकते हैं इनका कलर अच्छा गोल्डन ब्राउन आ चुका है। इससे ज़्यादा और फ्राई नहीं करेंगे वरना इनका कलर और ज़्यादा डार्क हो जाएगा, क्योंकि जब हम इसे निकालते हैं उसके बाद जब ये ठंडा होता है तो इसका कलर और ज़्यादा डार्क होता है। तो ये वाले ठेकुए तो फ्राई हो चुके हैं। इसी तरीके से हमें सभी ठेकुओं को फ्राई कर लेना है। तो मैंने सारे ठेकुओं को फ्राई कर लिया है और अब आप इसे ठंडा होने के बाद किसी एयर टाइट कंटेनर में भर करके रख दीजिएगा। ये महीने भर तक ख़राब नहीं होता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, बिल्कुल बिस्किट की तरह लगता है। ये आपको देखने में मोटा लग रहा होगा, लग रहा होगा अंदर से कच्चा है, बिल्कुल कच्चा नहीं रहता है और बिल्कुल खस्ता रहता है। तो फ्रेंड्स एक बार इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।